आइए, हम लोगों का चैप्टर चल रहा है ratio and proportion. Ratio and proportion में पिछले क्लास में हम लोगों ने नोट पे आधारित क्वेश्चन को किया था। टेक्निकल बेस्ड जितने क्वेश्चन है वो सारा हम लोगों ने कर लिया है। अब कुछ मिसलेनियस टाइप का क्वेश्चन आज हम लोग देखेंगे। एक दो क्लास हम लोगों का भी मिसलेनियन बेस्ड होगा जो कि रेशियो में अक्सर पूछा जाता है और उसका काम शॉर्टली में हम कैसे कर सकते हैं ये चीज़ हम लोग आज देखते हैं। आइए सबसे पहले पहला क्वेश्चन जो देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि यदि x अनुपात y बराबर पाँच अनुपात दो हो तो four x plus three y अनुपात four x minus three y किस अनुपात के बराबर है। डिटेल में काम करते हैं तो x को अगर हम फाइव ए ले लेते तो y को क्या ले लेते, टू ए ले लेते, उसका मान वहाँ पुट करके आंसर निकाल लेते। लेकिन ऐसे क्वेश्चन का जब भी आप सॉल्यूशन करें एग्जामिनेशन में आपके पास चूँकि बहुत ही कम वक्त होता है तो उसके लिए जल्दी काम करने के लिए क्या करना है, x के बदले डायरेक्ट फाइव और y के बदले डायरेक्ट टू का वैल्यू सेट कर लेना है और ऐसे क्वेश्चन का आंसर निकाल लेना है। जैसे इस क्वेश्चन में चलें तो हम लोगों को देखिए क्या क्या चाहिए, four x plus three y, तो फोर लिख लिए और x के बदले बताएं, x के बदले क्या ले लेना है, फाइव, तो चार गुना पाँच और प्लस तीन गुना दो कर लेंगे। x के बदले पाँच ले लिए तो y के बदले क्या लेना होगा, दो ले लेना होगा, तो फोर एक्स और प्लस क्या हो गया ये थ्री वाई। फिर यहाँ देखिए अनुपात है और फिर हम लोगों को वही काम करना है, फोर एक्स तो x के बदले पाँच और माइनस थ्री वाई है तो यहाँ हम लोग तीन और गुना में क्या ले लेंगे, दो। अब यहाँ से इसको बस कैलकुलेट कर लेना है। <coughs> पाँच गुना चार देखिए बीस हो जाएगा और ये छः हो जाएगा, दोनों को ऐड करेंगे तो ये छब्बीस हो जाएगा। उसी प्रकार यहाँ बीस में छः को हम लोग क्या कर लेंगे, माइनस कर लेंगे, तो बीस में यदि आप छः को घटाते हैं तो आपका क्या आ जाएगा, फोर्टीन आ जाएगा। और तब इसको दो देखिए कॉमन फैक्टर है, दो को अगर हटा देते हैं तो आंसर जो हम लोगों का आएगा वो क्या आ जाएगा, थर्टीन इस टू सेवन। उसी प्रकार दूसरे क्वेश्चन का सॉल्यूशन अगर यहाँ देखा जाए, क्या लिखा हुआ है, टू एक्स बराबर थ्री वाई। ये चीज़ आपको बतलाया हुआ है कि अगर टू एक्स बराबर थ्री वाई है तो यहाँ से एक्स अनुपात वाई तो हम लोग इजीली निकाल ही सकते थे। वाई को यहाँ करते हैं दो यहाँ जाता है, यानी एक्स अनुपात वाई क्या निकल जाएगा, तीन अनुपात दो। रेशियो में शुरुआत में पहले पार्ट में से ये सारा चीज़ हम लोग सीखे हुए थे। अब तो फिर वही कहानी है, x के बदले क्या पुट करना है तीन और y के बदले क्या लेना है दो। तो वैल्यू पुट करें, वैल्यू किसका चाहिए सिक्स एक्स, तो सिक्स और इंटू एक्स के बदले ले लेंगे तीन और प्लस फिर देख के लिखा हुआ है फाइव वाई, तो पाँच और गुना दो। फिर अनुपात करेंगे तो क्या क्या ले लेंगे, सिक्स इंटू थ्री ले लेंगे और माइनस कर लेंगे और क्या हो जाएगा हम लोगों का फाइव इंटू टू।
अब तो सॉल्व कर लेना। ये देखिए छः गुना तीन अट्ठारह होता है, पाँच गुना दो दस होता है, अट्ठारह और दस को अगर आप ऐड करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट आ जाएगा। अनुपात करेंगे फिर यहाँ देखिए अट्ठारह में दस को क्या करना है, माइनस कर लेना है, तो अट्ठारह में दस को अगर आप घटाते हैं तो क्या आ जाएगा, आठ आ जाएगा। रेशियो अगर देखा जाए तो चार से ये दो बार में और ये सात बार में, तो आंसर जो हम लोगों का देखिए आएगा कितना आ जाएगा, सेवन इस टू टू आ जाएगा। तो इस प्रकार से ऐसे क्वेश्चन का आप बहुत ज़्यादा जल्दी हल निकाल सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन भी देखिए इसी पैटर्न का है। तो तीसरा क्वेश्चन हम लोग अगर देखें तो क्या कहा गया हमको कि यदि ए अनुपात बी अनुपात सी बराबर लिखा हुआ है, देखिए तीन अनुपात चार अनुपात पाँच, तो ए के बदले क्या लेंगे थ्री, बी के बदले क्या लेंगे फाइव और सी के बदले क्या लेंगे फोर। इतना ही तो काम है। तो अब हम लोग अगर इस तीसरे क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखें तो हमको क्या चाहिए था, A plus B by C का वैल्यू। तो ए के बदले आपको क्या ले लेना है, तीन ले लेना है, तो तीन, और बी के बदले पाँच और बटे सी के बदले क्या लेंगे चार। डायरेक्ट वैल्यू पुट करना है और आंसर निकाल लेना है। अब इसको अगर सॉल्व करें तो पाँच तीन आठ बटे चार कर लेंगे, आठ बटे चार का वैल्यू अगर देखा जाए तो कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। इस रूप से तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब आ जाएं अब चौथे क्वेश्चन में देखिए, यहाँ ये टाइप आज हम लोगों को मेनली सीखना है। इस पे बहुत ही इम्पॉर्टेंट टाइप है ये, अक्सर एग्जामिनेशन में इस पे आधारित क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, बनाना होता है आपको अक्सर ऐसा क्वेश्चन। और ये क्वेश्चन आपको एक चैप्टर आगे हम लोग देखेंगे एलिगेशन मिश्रण, वहाँ भी उस चैप्टर में भी लगभग 25% क्वेश्चन इसी टाइप का होता है। मेनली ये रेशियो का चीज़ है तो हम रेशियो में इसको बता देते हैं। एलिगेशन में फिर एक आध क्वेश्चन ऐसा है आपको कर देंगे। आइए क्या लिखा हुआ है, सोने और तांबे के दो मिश्रण हैं ए और बी, दो मिश्रण है ए और बी जो किससे बना हुआ है, सोना और तांबा से। ये कहा गया देखिए यदि इसमें सोने और तांबे का अनुपात क्रमशः पाँच अनुपात तीन और सात अनुपात पाँच हो, यानी ए में सोना और तांबा का रेशियो कितना है पाँच अनुपात तीन और बी में सोना और तांबा का रेशियो कितना है सात अनुपात पाँच। कहता है इसे समान मात्रा में मिलाया जाए। समान मात्रा का मतलब अगर पहला का लिए एक किलो तो दूसरा का भी लेंगे एक किलो, पहला का लेंगे 200 ग्राम तो दूसरा का भी लेंगे 200 ग्राम, पहला का लेंगे एक्स किलोग्राम तो दूसरा का भी लेना होगा एक्स किलोग्राम, पहला का लेंगे एक किलोग्राम तो दूसरा का भी लेंगे एक किलोग्राम। इसी को क्या कहते हैं हम लोग, समान मात्रा कहते हैं। आ जाए अब कहता मिलाया जाए तो नए मिश्रण में सोने और तांबे का अनुपात क्या होगा, ये हम लोगों को निकालना है। शॉर्टली कैसे काम किया जाता है इसको हम लोग देख लेते हैं, लेकिन पहले थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पे अगर देखें तो मिश्रण था, पहला था ए और दूसरा था बी। सपोज करें यहाँ से अगर आप एक्स के जी ले लिए या वन के जी ले लिए, जो भी आप चाहें, एक्स भी लेंगे तो एक्स कॉमन फैक्टर आएगा, वो गायब होगा।
तो लेने का ज़रूरत नहीं है। कभी कभी फ्रैक्शन के रूप में ऑप्शन दिया हुआ रहता है तो फ्रैक्शन वाला चीज़ भी आपको बताते जाएंगे और डायरेक्ट काम करना भी बताते जाएंगे। आ जाएं तो इसका अगर एक किलो लेंगे तो इसमें रेशियो जो था देखिए किस रेशियो में मौजूद था, पाँच तीन, और दूसरे में देखिए किस रेशियो में मौजूद था, सात पाँच। काम विशेष करना नहीं है। अगर जनरल प्रोसेस की भी बात करें हम लोग तो हम लोगों को एक ही चीज़ ध्यान में रखना है, सोना मिलेगा सोना के साथ, तांबा मिलेगा तांबा के साथ, यही इसका कंसेप्ट हो गया। तो हमको पहले ये देखना होगा कि अगर ये एक किलो लेंगे तो इसमें सोना कितना आएगा। तो ये आप रेशियो का बंटवारा जानते हैं, सोने और तांबे का रेशियो कितना है, पाँच अनुपात तीन है, और ले आप कितना रहे हैं, एक ले रहे हैं। तो अगर इसमें सोना का मात्रा आपसे पूछते <coughs> तो एक टोटल हो गया एक, तो इसमें भाग देंगे रेशियो के टोटल से तो रेशियो का टोटल कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। सोना के लिए किससे मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच से, तो ये रिजल्ट आपको क्या देगा, फाइव बाई एट। उसी प्रकार अगर यहाँ पहले वाला में तांबा निकालते तो यहाँ देखिए एक अगर लेंगे आठ से भागा देंगे, तांबा के लिए किससे गुना करेंगे, तीन से गुना करेंगे, तो ये क्या आ जाएगा, थ्री बाई एट। यानी पहला में सोना का मात्रा था फाइव बाई एट और दूसरा में कितना था, थ्री बाई एट। उसी प्रकार इस पर अगर हम लोग काम करते और यहाँ सोना निकालते तो एक बटे इसका भी समान मात्रा, ये एक तो ये भी कितना लिए एक, अगर कहते इसे एक अनुपात दो के अनुपात में मिलाया जाए तो यहाँ एक लेते तो यहाँ क्या ले लेते, दो ले लेते। वो कहानी बात की होगी। पहले यहाँ से सीखे समान मात्रा एक है तो ये भी एक लिया गया। अब इस एक को बांटना है सात और पाँच में, तो सात और पाँच में एक को बांटेंगे तो टोटल अगर एक है तो भाग देंगे रेशियो के टोटल से, तो सात और पाँच कितना से भाग देंगे, बारह से, और सोना के लिए गुना करेंगे सात से तो कितना आ जाएगा, सात बटे बारह। और यहाँ से अगर तांबा निकाला जाता तो one by twelve into five कर लेते तो क्या हो जाता, फाइव बाई ट्वेल्व हो जाता। अब क्या करना है, मिलाना है दोनों को। मिलाएंगे तो सोना और सोना को मिलाएंगे, तांबा और तांबा को मिलाएंगे तो सोना देखिए यहाँ फाइव बाई एट है, यहाँ सेवन बाई ट्वेल्व है, तो फाइव बाई एट और प्लस में क्या हो जाता, सेवन बाई ट्वेल्व। फिर अनुपात कर लेंगे, तांबा को तांबा में मिलाएंगे तो थ्री बाई एट और प्लस क्या कर लेंगे, फाइव बाई ट्वेल्व। तो क्वेश्चन में यहाँ आपको बतलाए थे कि कभी-कभी ऑप्शन फ्रैक्शन के रूप में रहता है तो इस रूप में आपको आंसर देगा, तो यहाँ से आप ऐसे इसको बना सकते हैं। इसी रूप से आंसर में लिखा हुआ भी रहता है, ऑप्शन में लिखा हुआ भी रहता है। तो इसका शॉर्ट प्रोसेस अभी देखेंगे हम लोग, लेकिन पहले ये सीखें। अब इसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है वो चीज़ आप जानते हैं, थोड़ा यहाँ भी देख लेते हैं। लेकिन इस चीज़ को इतना काम नहीं करके डायरेक्ट कैसे लिखते हैं वो चीज़ समझ लेना है। अगर इसको लिखना हुआ तो इसको देखिए डायरेक्ट कैसे लिखेंगे। यहाँ सोना कितना है पाँच, और दोनों को जोड़ दें तो पाँच और तीन क्या हो गया आठ, तो डायरेक्ट क्या लिख लिए फाइव बाय एट। उसी प्रकार यहाँ सोना कितना है सात, टोटल कितना है बारह, तो यहाँ से क्या ले लेंगे सेवन बाय ट्वेल्व।
यहाँ अगर देखें तांबा, तांबा के लिए कितना है तीन, टोटल कितना है आठ, तो क्या लिखे थ्री बाय एट, और यहाँ क्या उसी प्रकार लिखेंगे फाइव बाय ट्वेल्व। तो ये आप डायरेक्ट लिख सकते हैं, अगले क्वेश्चन में डायरेक्ट लिखना भी दिखाएंगे। यहाँ आपको देखिए डिटेल भी बता दिया ऐसा क्यों होता है। पहले अब इसको सॉल्व अगर करें तो फ्रैक्शन का रेशियो को आप पूर्ण संख्या में कैसे बदलते हैं ये काम आप सीखे हुए हैं। तो आप बारह और आठ का एलसीएम ले लेंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस, आठ से भाग लगाएंगे तीन बार में पाँच गुना तीन पंद्रह होगा, यहाँ दो बार में सात गुना दो करेंगे तो ये चौदह हो जाएगा। फिर अनुपात करेंगे और यहाँ भी एलसीएम आपका देखिए चौबीस हो जाएगा, यहाँ नौ आ जाएगा और यहाँ दस आ जाएगा। बारह से भाग लगाए दो, दो गुना पाँच कर लिए दस, और तब इसको अगर आप ऐड करते हैं यहाँ से देखिए ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, इसको ऐड करते हैं तो ये उन्नीस हो जाएगा। चौबीस दोनों के बटा में रहता है तो वो गायब हो जाता है, यानी आंसर जो लिखाएगा इसका कितना लिखाएगा twenty nine is to nineteen, उनतीस अनुपात उन्नीस। लेकिन आपको इतना डिटेल वर्क नहीं करना था, ये कॉन्सेप्ट समझाने के लिए आपको इतना डिटेल बताए। आपको कहानी मात्र एक करना है, छोटा सा कहानी है। फ्रैक्शन में भी कभी-कभी बताया आपको, फ्रैक्शन में भी कभी-कभी आंसर दिया जाता है, इस रूप से भी कभी-कभी ऑप्शन सेट किया जाता है, तो उसको समझाने के लिए इतना ढेर सारा चीज़ आपको बताए। आ जाए इस क्वेश्चन को एग्जामिनेशन में हम इजीली कैसे कर लेंगे, स-, कुछ सेकंड में कैसे बना लेंगे, इस चीज़ों को अब सीखना है। हम लोगों को केवल देखना है, जब भी ऐसा क्वेश्चन देखें तो रेशियो का जो डाटा यहाँ यूज है उसका सम कर लेना है। पाँच और तीन देखिएगा तो क्या हो जाएगा आठ, सात और पाँच देखिएगा तो क्या हो जाएगा बारह। तो आठ और बारह का पहले आप ले लें एलसीएम। एलसीएम लेना आवश्यक नहीं है, एलसीएम केवल इसलिए लिया जाता है कि आप फ्रैक्शन से बच सकें, इसके लिए इसका एलसीएम ले लेना है। अब बारह ले लिए। अब देखिए दो धातु है, ए है और बी है। हम लोग ए का भी लेंगे चौबीस किलोग्राम, तो बी का भी कितना लेंगे चौबीस किलोग्राम। क्यों ऐसा कर रहे हैं हम लोग? इसलिए ऐसा कर रहे हैं क्योंकि यहाँ क्या लिखा हुआ था हम लोगों का, समान मात्रा। फिर से देखें, सबसे पहले इसका अनुपातिक योग किए, पाँच तीन आठ, सात पाँच बारह, आठ और बारह का क्या निकाले, एलसीएम निकाल लिए। अब उसमें क्या करना है हम लोगों को, दोनों का समान मात्रा लेना है, तो जितना एलसीएम आया उसी को मात्रा मान लिए। अब तो इसको केवल बंटवारा कर लेना है आपको। इसको किस रेशियो में बांटेंगे, पाँच तीन में। इसको किस में बांटेंगे, सात और पाँच में। पाँच तीन में इसको बांटेंगे तो भाग कितना से लगाएंगे, आठ से। आठ से भाग लगाएंगे तीन आ जाएगा, तो तीन गुना पाँच करेंगे पंद्रह और तीन गुना तीन करेंगे तो नौ। उसी प्रकार इसको सीखें, यह चौबीस को किस रेशियो में बांटेंगे, सेवन इस टू फाइव में। तो सेवन इस टू फाइव में बांटेंगे तो भाग कितना से लगाएंगे, सात प्लस पाँच यानी बारह से। चौबीस में बारह से भाग लगाएंगे क्या बचेगा, दो बच जाएगा। तो यहाँ सात गुना दो करेंगे तो चौदह हो जाएगा और पाँच गुना दो करेंगे तो दस हो जाएगा। अब तो केवल दोनों को ऐड कर लेना है, पंद्रह चौदह देखिए उनतीस हो जाएगा, नौ और दस देखिए उन्नीस हो जाएगा। तो आंसर आपको लिखना है उनतीस अनुपात उन्नीस। तो काम इस तरीके से आपको सीखना है। अभी और एक दो एग्जाम्पल आपको इस पर आधारित कर रहे हैं। आइए हम लोग देखें अगला क्वेश्चन। आइए अब हम लोग फिर वैसा ही क्वेश्चन देखते हैं और शॉर्ट में बनाना अब केवल सीखेंगे, कंसेप्ट तो आप सीख ही लिए हैं। देखिए पहला क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ है, दूध और पानी का तीन मिश्रण है, जिसमें दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात एक, तीन अनुपात एक और पाँच अनुपात एक है। आइए यहाँ देखिए सॉल्यूशन देख रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन का। तो सबसे पहले क्या बताए कि जो भी रेशियो यूज हुआ है उसका डिजिट सम कर लेना है, नंबर्स को ऐड कर लेना है, अनुपातिक योग निकाल लेना है। तो दो और एक देखिए तीन होगा, तीन और एक देखिए चार होगा, तो तीन हो गया, चार हो गया, और यहाँ देखिए पाँच और एक कितना हो जाएगा छः। तो तीन और चार और छः का क्या निकाल लेना है आपको एलसीएम, तीन चार छः का एलसीएम देखिए कितना आ जाएगा बारह। यही मेन काम। अब क्या कहा गया हमको, समान मात्रा, इस पर ध्यान देना। समान मात्रा कहा गया, इसका मतलब कि पहला का अगर ट्वेल्व लेना है तो दूसरा का भी ट्वेल्व लेना है, तीसरा का भी ट्वेल्व लेना है। तो ये देखिए पहला वाला का ट्वेल्व लेंगे, दूसरा वाला का भी ट्वेल्व लेंगे और तीसरा वाला का भी ट्वेल्व लेंगे। तो पहला में जो रेशियो था वो कौन सा रेशियो था, दो अनुपात एक। दूसरा जो ट्वेल्व है वो किस रेशियो में है, तीन अनुपात एक। और तीसरा जो ट्वेल्व है वो किस रेशियो में है, फाइव इस टू वन में है, पाँच अनुपात एक में। बंटवारा केवल कर लेना है। इस बारह को दो और एक में बांटेंगे, कितना से भाग लगाएंगे, तीन से भाग लगाएंगे। तीन से भाग यहाँ लगाएंगे तो चार, तो चार गुना दो करेंगे आठ होगा, चार गुना एक करेंगे चार होगा, आठ और चार में बट गया। अब आ जाए इस बारह को किस रेशियो में बांटना है, तीन और एक में। तीन और एक में बांटेंगे तो कितना से भाग लगाएंगे, चार से भाग लगाएंगे। चार से भाग लगाएंगे तो तीन होगा, तो तीन गुना तीन क्या ले लेंगे, नौ, और यहाँ तीन गुना एक कितना लिख लेंगे, तीन, तो नौ तीन क्या हो गया, बारह हो गया। फिर इसको अगर मिलाते हैं तो पाँच और एक में बांटना है, तो पाँच और एक में बांटने के लिए किससे भाग लगाएंगे, छः से भाग लगाएंगे। छः से भाग लगाएंगे दो आएगा, तो पाँच गुना दो देखिए दस हो जाएगा और यहाँ दो हो जाएगा। अब तो केवल इसको जोड़ लें आप, तो ये आठ और नौ को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, सत्रह। सत्रह में दस को जोड़ देंगे तो क्या मिल जाएगा हमको, ट्वेंटी सेवन। उसी प्रकार इसको अगर जोड़ेंगे तो चार तीन सात और दो कितना हो जाएगा, नौ। तो यहाँ देखिए नौ लिख लिए। फिर से देख लें, इसको अगर जोड़ लेंगे तो आठ और नौ कितना हो जाएगा, सत्रह, सेवनटीन। दस जोड़ दिया तो क्या हो गया, ट्वेंटी सेवन। और चार तीन सात है, सात में दो जोड़ दिए हो गया नौ। अब इसमें अगर रेशियो देखना है तो कैंसिल हो रहा है तीन बार में, तो देखिए रेशियो निकल गया कितना, तीन अनुपात एक। तो इस पहले क्वेश्चन का आंसर जो हम लोग लिखेंगे वह कितना लिखेंगे, तीन अनुपात एक। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इस तरीके से बनाते हैं तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, एग्जामिनेशन में निश्चित रूप से नहीं छूटेगा अगर पूछा जाएगा तो, थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करने की केवल आवश्यकता है। अब इसी में सेकेंड टाइप देखिए, यहाँ एक लिख दिए हैं आपको। इसमें अगर देखा जाए तो क्या कहा गया हमको, सोने और चांदी के दो मिश्रण हैं। दूसरा क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखते हैं यहाँ। तो इसमें सोने और चांदी का अनुपात देखिए क्या क्या लिखा हुआ है, तीन अनुपात दो तथा ग्यारह अनुपात चार। अभी जो क्वेश्चन हम लोग एक दो देखे वहाँ क्या लिखा हुआ था, समान मात्रा, जितना लेते थे पहला उतना ही लेना होता था, दूसरे दूसरा उसी को कहते थे समान मात्रा। आ जाए, पहला काम तो क्या सीखना है, अनुपातिक योग करना है। तो तीन प्लस दो देखिए क्या हो जाएगा फाइव, और उसके बाद अगर देखें ग्यारह और चार अगर जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा फिफ्टीन। तो पाँच और पंद्रह का क्या निकाल लेना है आपको एलसीएम, और ये एलसीएम देखिए कितना हो जाएगा पंद्रह। अब यहाँ से करें तो क्या कहा गया, दोनों मिश्रणों को किस अनुपात में मिलाया गया, पाँच अनुपात दो के अनुपात में मिलाया गया। इसका मतलब पहला का अगर लेना होगा पाँच के जी तो दूसरा का लेना होगा दो के जी। काम आसान करने के लिए क्या करेंगे कि जो एलसीएम लिए उसी में गुना कर दें इसको। पाँच अनुपात दो है तो पंद्रह और गुना कितना लेंगे पाँच, तो पंद्रह गुना पाँच कितना हो जाएगा पचहत्तर, यानी पहला का ले लेंगे सेवेंटी फाइव, दूसरा के लिए पंद्रह गुना दो कर लें तो पंद्रह गुना दो क्या हो जाएगा तीस हो जाएगा। पहला का अगर पाँच लेना है तो दूसरा का दो लेना है, तो पहला का अगर पचहत्तर लिए, पचहत्तर क्यों लिए क्योंकि इस एलसीएम का हमको यूज करना है, तो फिफ्टीन इंटू फाइव कर लेंगे सेवेंटी फाइव हो गया, फिफ्टीन इंटू टू कर लिए तो थर्टी हो गया, यानी पाँच अनुपात दो के अनुपात में ले लिया गया। अब तो सिंपली इसका बंटवारा कर देना है। तो पहला को किस रेशियो में बांटेंगे आप तीन और दो में, दूसरा को किस में बांटेंगे ग्यारह और चार में, यही तो मेन काम है। अब यहाँ से पचहत्तर को तीन और दो में बांटेंगे तो भाग किससे लगाएंगे, पाँच से लगाएंगे, पाँच से भाग लगाएंगे कितना आएगा पंद्रह, तो पंद्रह गुना तीन करेंगे तो ये पैंतालीस फोर्टी फाइव, और यहाँ पंद्रह गुना दो क्या हो जाएगा थर्टी, तीस। इस तीस को अगर ग्यारह चार में बांटेंगे तो कितना से भाग करेंगे पंद्रह से ग्यारह प्लस चार पंद्रह हो जाएगा। रेशियो का बंटवारा आप स्पेशली सीखे हुए हैं, तो ग्यारह प्लस चार यानी पंद्रह से भाग लगाएंगे तो दो आ जाएगा, तो ग्यारह गुना दो करेंगे तो ये बाईस हो जाएगा, चार गुना दो करेंगे तो ये आठ हो जाएगा। अब तो ऐड कर लीजिए, दूध दूध में जुटेगा, पानी पानी में जुटेगा, सोना सोना में जुटेगा, चांदी चांदी में जुटेगा, तांबा तांबा में जुटेगा, एक जैसा जो है वो अपने जैसा में जाके शामिल हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। तो पैंतालीस और बाईस को अगर देखिए यहाँ जोड़ें, पाँच दो सात और चार और दो कितना हो जाएगा छः हो जाएगा, यानी ये आ गया कितना सिक्सटी सेवन। उसके बाद इसको अगर जोड़ेंगे तो तीस और आठ देखिए क्या हो जाएगा अड़तीस है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हम लोगों का सेकंड का हुआ वो कितना लिखना होगा सिक्सटी सेवन अनुपात थर्टी एट। तो ऐसे टाइप के क्वेश्चन को इस तरीके से हम लोग जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। धन्यवाद।